जिसके तहत रातों रात एक नागरिक अपने ही देश में अपराधी बन गया। जो लड़ाई मैंने कॉलेज में, जेंडर सेंसिटाइजेशन कैंपेन्स में, लेक्चर्स में लड़ी थी, आज उसी लड़ाई का हिस्सा मुझे Supreme Court के गलियारों में बनने का मौका मिला। एक कोर्ट ने जिसने अधिकारों की हमें दुहाई दी थी इतने सालों तक, हमें पल में पराया कर दिया। दौर आ गया घंघोर अनसर्टेनिटी का कि अब आगे क्या करना है, कुछ पता नहीं है। हाय, मेरा नाम Rahul Sangwan है, मैं 26 साल का हूँ, हरियाणा भिवानी शहर से बिलोंग करता हूँ और एक advocate हूँ, advocate supreme court of India, और अब फ़िलहाल मैं एक फर्म में काम करता हूँ। तो बचपन में सबके कुछ सपने होते हैं कि हमें बड़ा होकर ये बनना है, हमें बड़ा होकर वो बनना है। मेरे ऐसे सपने नहीं थे। मुझे कुछ पता ही नहीं था कि बड़ा होकर क्या बनना है। पापा आर्मी में थे तो वो चाहते थे कि मैं एनडीए करूं, मम्मी हेल्थ सर्विसेज में थी तो वो चाहती थी कि मैं डॉक्टर बनूं। मुझे आर्ट्स पढ़नी थी तो एक आदर्श मिडिल क्लास बच्चे की तरह मैंने सबको खुश रखना ज़रूरी समझा और सबकी खुशी को मद्देनज़र रखते हुए मैथ्स के प्यार के दम पर मैं छलांग लगा चुका था नॉन मेडिकल की पढ़ाई में। नॉन मेडिकल इंजीनियरिंग की तैयारी ठीक ठाक चल रही थी, रेंग रहे थे आईआईटी की तरफ, लेकिन तभी एक सुरेश कुमार कौशल नामक धक्का लगा। सुरेश कुमार कौशल जजमेंट जो 2013 में Supreme Court ने सुनाई थी, जिसके तहत रातों रात एक नागरिक अपने ही देश में अपराधी बन गया। समझ ही नहीं आया, अजीब भी लगा पढ़कर सुनकर कि ये कैसे मंजूर था समाज को, और मुझे Supreme Court का वो निर्णय कतई मंजूर नहीं था। इस जजमेंट में कोर्ट ने consensual sex between two adults को क्रिमिनलाइज करते हुए सेक्शन 377 को रीइम्पोज कर दिया और उसे कॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया। 16 साल के Rahul को इतना ही पता था कि कुछ गलत हो तो उसको ठीक करने के लिए कोशिश करनी चाहिए, और उस कोशिश का पहला कदम था नॉन मेडिकल इंजीनियरिंग सब छोड़कर लॉ की पढ़ाई। लॉ की पढ़ाई करने के लिए काफ़ी फॉर्म्स भरे, कई जगह एडमिशन भी हो गया, पर जो मुझे चाहिए था, जो यूनिवर्सिटी, जो कॉलेज, जो शहर मुझे चाहिए था, वो मुझे मिला चंडीगढ़ और पंजाब यूनिवर्सिटी में। चंडीगढ़ जिस शहर ने मुझे सब कुछ दिया, पंजाब यूनिवर्सिटी जिसने मुझे आज यहाँ खड़े होकर बोलने के काबिल बनाया।
मेरी पोइट्री से मेरे थिएटर तक, मेरे एग्जिस्टेंस से मेरी अस्तित्व की पहचान तक, आज जो कुछ भी मैं हूँ शायद उसी यूनिवर्सिटी की देन है। अब यूनिवर्सिटी में सब कुछ ठीक चल ही रहा था, पहचान रहे थे, डेफिनेशन समझ रहे थे, masculinity, femininity, queerness and the entire spectrum जो स्पेस समझने का मुझे इस यूनिवर्सिटी में ही मिला। पर सब कुछ जो खुले हाथों से मिलता है वो शायद उन्हीं हाथों से छिन भी जाता है। वो मेरे साथ हुआ 13 जून 2016 को, जब सर के ऊपर से माँ बाप का साया छिन गया। एक एक्सीडेंट में मैंने अपने पेरेंट्स और ग्रैंड मदर को खो दिया और पता ही नहीं था कि उससे डील कैसे करना। 18 साल के Rahul के दिमाग के लिए वो समझ पाना ही मुश्किल था जो शायद आज 26 साल के Rahul की ज़ुबान के लिए बोल पाना आसान है। डिप्रेशन और एंजाइटी जैसे शब्दों को कभी समझा ही नहीं था, तो कैसे वो मेरी ज़िंदगी की रियलिटी बन गए वो मैं जान ही नहीं पाया। मेंटल हेल्थ के बारे में कभी पढ़ा ही नहीं था, कुछ पता ही नहीं था, पर उससे जूझना कैसे है, उससे उभरना कैसे है, वो कैसे ही समझ पाता मैं। सब कुछ धुंधला सा लगता था और लगता था कि क्यों कोई भी खुश है, किसी को भी हंसता देख चिढ़ नफरत सी होती थी। और अगर गलती से कोई कह दे कि I understand, तो मन कहता था कि no you don't and I, I hope you never do. जो मेरे साथ हो रहा है या जिससे मैं भी गुजर रहा हूँ, भगवान करे तुम्हारे साथ कभी ऐसा ना ही हो। मगर ये जो खुद के आंसुओं से खुद की मुस्कुराहट तक का सफ़र है, वो खुद से जूझते हुए हमें खुद ही तय करना पड़ता है। और तकलीफ़ तो हो रही थी, पर माँ की कही वो बात याद हमेशा रहती थी कि मुस्कुराते चेहरों में भगवान बसते हैं, और मेरा तो भगवान ही वो थी। तो बस उन्हीं की मुस्कान को लोगों के चेहरों में ढूंढते ढूंढते, खुद के साथ घंटों बैठे बात करते करते, मैं जैसे तैसे ज़िंदगी को एक नए सिरे से जीने की हिम्मत जुटा रहा था। लेकिन संघर्ष तो सिर्फ एक नहीं होता है ना। उस एक संघर्ष के साथ न जाने कितनी लड़ाइयाँ हम लड़ते रहते हैं, और वो काफ़ी लड़ाइयाँ साथ ही साथ चल रही थी। चाहे वो लड़ाई हो अपनों से ही अपने हकों की, या खुद की पहचान की, खुद को अपना पाने की लड़ाई।
इसी लड़ाई के बीच जो हकों की लड़ाई का भार मैं अपने कंधों पर लिए चल रहा था, वो थोड़ा सा हल्का महसूस हुआ 2018 में, जब नवतेज सिंह जौहर की जजमेंट आई, जिस जजमेंट में Supreme Court ने धारा 377 of IPC Indian Penal Code को असंवैधानिक करार देते हुए क्वेयर समुदाय को वो हक दिए और वो अपने ही देश में अब मुजरिम नहीं कहलाए जाएँगे। इस जजमेंट ने ना ही केवल दो लोगों के बीच कंसेंशुअल सेक्स को संवैधानिक करार दिया, बल्कि क्वेयर समुदाय के सदस्यों को प्यार करने की आज़ादी भी दी। आज़ादी irrespective of gender, sex and their sexual orientation. College ख़त्म होते होते कोविड का दौर आ गया। दौर आ गया घंघोर अनसर्टेनिटी का कि अब आगे क्या करना है, कुछ पता नहीं है। मैं प्रोफेसर बनना चाहता था, जैसे मेरे प्रोफेसर्स ने मुझे इंस्पायर किया, मैं भी लोगों को इंस्पायर करना चाहता था। लेकिन किस्मत के प्लान्स मेरे प्लान्स से बड़े थे कि मेरी एक प्रोफेसर डॉक्टर श्रुति बेदी ने, to her I owe my career, उन्होंने मुझे एक अपॉर्चुनिटी के बारे में बताया जो दिल्ली में एक इंटरव्यू की थी। इंटरव्यू था Senior Advocate K.V. Viswanathan के under, as his lordship then was, जो आज Supreme Court के जज की पद्धति संभालते हैं। खुशकिस्मती मेरी थी कि मैं उनके अंडर काम कर पाया। उन्होंने मुझे वो मौका दिया कि मैं उनके साथ रहकर ढाई साल तक काम कर सकूँ, वरना इतने छोटे उम्र में मुझे पता नहीं था कि मैं Supreme Court की सीढ़ियाँ चढ़ पाऊँगा। मार्च 2023 में जब life came a full circle, जो संघर्ष की, जो हकों की लड़ाई के प्रति रुझान सुरेश कुमार कौशल की जजमेंट से 10 साल पहले शुरू हुआ था, जो लड़ाई मैंने कॉलेज में, जेंडर सेंसिटाइजेशन कैंपेन्स में, लेक्चर्स में लड़ी थी, आज उसी लड़ाई का हिस्सा मुझे Supreme Court के गलियारों में बनने का मौका मिला। मौका मिला उन रिफाइंड एडवोकेट्स की टीम का एक पार्ट बनने का, जिन्होंने Supreme Court में मैरिज equality केस की अगुवाई की थी। मौका मिला रिप्रेजेंट करने का मिस ज़ैनब पटेल को, जो खुद में ही एक इतनी बड़ी हस्ती हैं कि उन्हें कुछ किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, जो मेंबर है नेशनल ट्रांसजेंडर काउंसिल की।
तो बस इसी मौके के साथ हमने इस केस को लड़ा नहीं है, जिया है। और शायद इसीलिए 17 अक्टूबर 2023 की उस जजमेंट को भी हम हताशा और निराशा के साथ दिन प्रतिदिन जी रहे हैं, जिस जजमेंट ने, कोर्ट ने हमें कह दिया कि तुम सब कुछ डिजर्व करते हो, तुम्हारे साथ डिस्क्रिमिनेशन भी होता है, पर वो तुम हमसे नहीं ले सकते, वो तुम्हें उसी सरकार के पास वापस जाना पड़ेगा जिससे तुम हताश होकर, जिससे तुम निराश होकर हमारे पास आए थे। जिस कोर्ट ने हमें इतने बरसों तक अधिकारों की दुहाई दी थी, उस कोर्ट ने हमें पल में पराया कर दिया। Supreme Court ने अपनी जजमेंट के थ्रू ये डिक्लेयर कर दिया कि we deserve all the rights, हम सारे अधिकारों को पाने के लायक हैं। सरकार के कानून भी डिस्क्रिमिनेटरी हैं, पर Supreme Court इस बात पर कुछ नहीं कर सकता डिस्क्रिमिनेशन पाने के बावजूद भी, और हमें उसी सरकार और उन्हीं कानूनों की तरफ लौटना होगा जिनसे हताश होकर हम कोर्ट के पास आए थे। क्वियर समुदाय के हर एक सदस्य को मैं फिर भी यही कहूँगा कि न्याय प्रणाली में अपनी होप मत खोइए, महज कुछ न्यायाधीशों के न्याय न पा, कर पाने के कारण। होप, क्योंकि उम्मीद, उम्मीद एक जिद है, जिद है जो किसी भी सरकार के कानूनों के अधीन नहीं है, किन्हीं भी न्यायालयों के नतीजों की मोहताज नहीं है, जो समाज के प्रचलन पर निर्भर नहीं करती। उम्मीद एक जिद है।